हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Tasawar Ijaz and welcome to the eighth video of 3D animation course by 3DXMentor. Last video में मैंने आपको आउटलाइनर पैनल के बारे में डिटेल से गाइड किया था, आउटलाइनर पैनल के एक एक ऑप्शन को डिटेल से समझाया था और मैंने आपको एक प्रैक्टिकल एक्सरसाइज भी दी थी। होप सो कि आपने वो कर ली होगी। आज की इस वीडियो में हम blender के 3D viewport में rotate और मूव करना सीखेंगे और blender की कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज़ के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि blender में काम करते वक्त अगर मैं माउस का लेफ़्ट क्लिक दबाऊं तो यहाँ आपको दिखाई देगा लेफ़्ट क्लिक, अगर मैं कीबोर्ड से कंट्रोल का बटन दबाऊं तो यहाँ आपको दिखाई देगा कंट्रोल, यानी कि जो जो कीज़ मैं प्रेस करूँगा वो आपको यहाँ दिखाई देती रहेंगी। नेक्स्ट जो चीज़ आपने समझनी है वो है 3D viewport में rotate और मूव करना। इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए सबसे पहले तो मैंने कीबोर्ड से ए प्रेस किया। ए प्रेस करते ही व्यू पोर्ट में मौजूद सारे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो गए। यहाँ आप देख सकते हो कि कैमरा, क्यूब और लाइट तीनों ही सिलेक्ट हो गए हैं। नोट डाउन कर लो कि blender में सिलेक्ट ऑल करने की शॉर्टकट की है ए। इन सारे ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट बटन दबा के मैंने इन ऑब्जेक्ट्स को डिलीट कर दिया। इसके बाद मैं फाइल में गया, इंपोर्ट पर गया और यहाँ से FBX वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया और डाउनलोड वाले फोल्डर में जाके इस Character 1 की फ़ाइल को सिलेक्ट करके इसे blender में इंपोर्ट कर लिया। आप इस Character 1 वाली फ़ाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड भी कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि blender में हमारा ये कार्टून करेक्टर इंपोर्ट हो चुका है। अब मुझे आपका सारा फोकस यहाँ 3D viewport में और मेरे माउस कर्सर पर चाहिए। सबसे पहले तो 3D viewport में जूम करने के लिए मैंने माउस के स्क्रॉल बटन को स्क्रॉल किया, यानी कि 3D viewport में स्क्रॉल को अप एंड डाउन करने से आप 3D viewport में zoom in and zoom out भी कर सकते हो। जूम इन करने के बाद करेक्टर का जो फेस है वो ऊपर चला गया और दिखाई नहीं दे रहा। ऐसी सिचुएशन में हम व्यू पोर्ट में मूव करते हैं। मूव करने के लिए मैंने कीबोर्ड से ऑल्ट और शिफ्ट दबा के रखा और लेफ्ट माउस बटन दबा के इसे नीचे की तरफ मूव किया। तो इस तरह से आप blender में up down, left right move कर सकते हो। अब मुझे इस करेक्टर का लेफ़्ट कान दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर मैं इसका राइट वाला कान देखना चाहता हूँ तो मैं 3D viewport में rotate करूँगा। 3D viewport में rotate करने के लिए मैं माउस कर्सर को लेफ़्ट साइड पर लेके आया, कीबोर्ड से ऑल्ट की को दबा के रखा और लेफ़्ट माउस बटन को प्रेस करके लेफ़्ट साइड से राइट साइड की तरफ rotate किया।
अब अगर मैं इसका लेफ़्ट वाला कान दोबारा से देखना चाहता हूँ तो मैं माउस कर्सर को राइट साइड पर लाऊंगा, कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करूंगा और माउस से लेफ़्ट माउस बटन को दबा के लेफ़्ट साइड की तरफ मूव करते ही 3D viewport में rotate करूंगा। इस तरह से आप 3D viewport में किसी भी डायरेक्शन में rotate कर सकते हो। कीबोर्ड से ऑल्ट की को प्रेस करो, फिर लेफ़्ट माउस बटन को दबा के रखो और माउस को आगे पीछे ऊपर नीचे मूव करके देखो कि कैसे 3D viewport में rotate किया जाता है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पर आपको ये समझ जाना चाहिए कि blender में दो व्यूज़ की ऑप्शन हमारे पास होती है। एक को बोला जाता है Perspective view और दूसरे को बोला जाता है Orthographic view। अभी जो मैंने आपको सिखाया blender के 3D viewport में अपनी मर्ज़ी से rotate और मूव करना और किसी भी एंगल से अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऑब्जेक्ट को देखना, इसे Perspective view बोला जाता है। जबकि अगर मैं इस कैरेक्टर को फ्रंट साइड से, बैक साइड से, टॉप साइड से, राइट या लेफ़्ट साइड से ही देखना चाहूँ तो ऐसे व्यू को हम Orthographic view बोलते हैं। अगर आप कैरेक्टर को फ्रंट साइड से देख रहे हो तो इसे फ्रंट Orthographic view बोला जाएगा। अगर आप कैरेक्टर को बैक साइड से देख रहे हो तो इसे बैक Orthographic view बोला जाएगा। अगर आप कैरेक्टर को राइट साइड से देख रहे हो तो इसे राइट Orthographic view बोला जाएगा। काम की बात यह है कि blender में इन तमाम Orthographic व्यूज़ में जाने की शॉर्टकट कीज़ होती हैं। जैसे कि मैंने कीबोर्ड से नम पैड वन प्रेस किया तो फ्रंट Orthographic view में आ गया। Control plus num pad one press किया तो बैक Orthographic view में आ गया। नम पैड थ्री प्रेस किया तो राइट Orthographic view में आ गया और control plus num pad three press किया तो लेफ़्ट Orthographic view में आ गया। नम पैड सेवन प्रेस किया तो टॉप Orthographic view में आ गया। Control plus num pad seven press किया तो बॉटम Orthographic view में आ गया। एक काम की बात यह है कि जब भी मैं नम पैड वन, नम पैड सेवन बोलूँ तो आप ये समझ जाना कि कीबोर्ड में ये वाला जो पैड है इसे ही नम पैड बोला जाता है और मैं इस नम पैड में मौजूद वन, सेवन या एट की की बात कर रहा हूँ, ना कि वन टू थ्री बटन्स की। मेरी आज की वीडियो में आपने सीखा कि blender के 3D viewport में rotate और मूव कैसे करते हैं, Perspective view और Orthographic view क्या होता है। साथ ही साथ मैंने आपको लेफ़्ट, राइट, टॉप, बॉटम और फ्रंट Orthographic view की शॉर्टकट कीज़ भी बताई। आपकी एक्सरसाइज ये है कि आपने इन तमाम शॉर्टकट कीज़ को याद करना है और इस करेक्टर को blender में इंपोर्ट करके इन कीज़ की प्रैक्टिस भी करनी है। नेक्स्ट वीडियो में हम ऑब्जेक्ट्स की ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे।